अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सद्दाम और आज जो है दोस्तों दस अगस्त है और अभी बज रहे हैं सात बजकर बीस मिनट और काफ़ी अभी का मौसम जो है दिलकश मौसम है और अभी का जो वेदर है वो लाजवाब है, इसलिए कि ठंडी हवाएं चल रही है, फूलों की जो है खुशबुएँ आ रही है और सुबह जब सोकर उठते हैं तो इसका मज़ा ही कुछ अलग होता है। नींद पूरी होने के बाद कुछ इस तरह के माहौल गांव में दिखते हैं सुबह होने के बाद और काफ़ी अच्छा लगता है। पूरे सड़कें खाली नज़र आती है और ठंडी ठंडी हवाएं आती है, जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे साथ। तो कुछ इस तरह का नज़ारा हमें देखने को मिला। कुछ फूलों से जो है यहाँ हमने इसको लगवाए थे, तो इस तरह के कुछ येलो कलर के फूल न, मतलब निकलते हैं सुबह सुबह, काफ़ी देखने में अच्छा लगता है। तो दोस्तों जब सुबह का टाइम होता है और हम घर से बाहर निकलते हैं तो कुछ इस तरह के नज़ारा हमें देखने को मिला है। काफ़ी दिलकश नज़ारा है, जस्ट लाइक ए गार्डन। और ये जो अभी फील होगा आपको सेम गार्डन की तरह फील होता है। सुबह जब हम उठते हैं तो कुछ इस तरह के नज़ारा हमें देखने को मिला। जैसे कि कुछ लोग खेत में काम कर रहे हैं, जैसे कि साफ़ इसका जो है साफ़ कर रहे हैं। और ये कुछ इस तरह के नज़ारा सुबह के टाइम देखने को मिल रहा है। पूरी सड़कें खाली नज़र आती है और पीछे मेरा घर है, ये मेरा घर है, तो बाहर से कुछ अलग है और अंदर से कुछ अलग है। और ये मेरे ख़ुद के पौधे हैं। काफ़ी अभी का जो मौसम है, जब हम सोकर उठते हैं तो इधर आते हैं तो भीनी भीनी खुशबू आती है, कभी गुलाब की खुशबू आती है, कभी बेला की खुशबू आती है, तो कभी जो है रात रानी की खुशबू आती है। जब अपने घरों में पौधे लगाते तो इस तरह की खुशबू का आपको एहसास होगा। जो लोग जो है प्लांट से मोहब्बत करते हैं उन्हें मालूम होगा। मैं तुम्हारा तो ये हमारी छोटी सी प्यारी सी गुड़िया जूही नाज है और ये जा रही है अभी ट्यूशन के लिए और कुछ ही देर के बाद इनका जो है स्कूल टाइम भी होने वाला है। तो कुछ इस तरह के नज़ारा सुबह सुबह देखने को मिल रहा है। खेत देखिए हमारे चचा उधर काम कर रहे हैं। क्या चचा ठीक है बाना, कौन तकलीफ वगैरह नहीं के बा? तो चचा जो है उधर से आवाज़ दे रहे भाई। तो कुछ इस तरह के सुबह सुबह नज़ारा देखने को मिलता है गांव में। और गांव जो होता है बड़ा प्यारा होता है, जहाँ भी आप रहे तो गांव का नज़ारा कुछ अलग ही होता है। जिस तरह के आप देख रहे हैं, ये मेरे कुछ प्लांट्स हैं और काफ़ी अच्छा है। देखिए जिस तरह के आप देख रहे हैं, ये है नारियल का है, एक इधर भी नारियल का है। और इसको जो है चारों तरफ से हम जो है बांस के से इसको टट्टी बोलते हैं दोस्तों, टाटी बोलते हैं, यानी जिसको बोलते हैं जो है पेड़ पौधों की जो है हिफाजत के लिए इसको लगाया जाता है। जिस तरह के शहरों में लगाए जाते हैं बाउंड्री, ताकि जो है किसी चीज़ का नुकसान हो। तो हमारे यहाँ इस तरह के बांस का इस्तेमाल करके पौधों को बचाया जाता है जानवरों से, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इसका ये बांस के लकड़ियों से बनाया जाता है, जैसे कि आप देख रहे हैं। और मैंने कुछ स्टाइलिश के तौर पर भी बनाया उसको भी। तो दोस्तों कुछ इस तरह के होते हैं, ये है बत्तियों के बनाए जाते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये बांस की जो लकड़ी होती है उससे ये इस तरह के बनाया जाता है ताकि जो है पौधों तक जो है बकरियां और ये जानवर ना पहुंच सके। तो इस तरह के लिए हिफाजत के लिए, पौधों की हिफाजत के लिए हम इस तरह भी बनाते हैं और एक इस तरह भी बनता है जैसे कि आप देख रहे हैं। तो ये वाला क्वालिटी इतना अच्छा नहीं लगता है अपने घरों में लगाने के बाद, थोड़ा सा अजीब सा दिखता है, लेकिन जब हम इस तरह इसको मेहनत से बनाते हैं और तो कुछ इस तरह देखने में काफ़ी दिलकश लगता है। तो आप जो है पौधों की हिफाजत के लिए आप इसको लगा सकते हैं। इसकी जगह में जाल वगैरह भी आता है, लेकिन वो ज़्यादा दिन वैल्यू टिक टिकता नहीं, वो ख़राब हो जाता है। ये जो है एक साल के लिए बेफिक्र जानवर से सेफ्टी के लिए काफ़ी अच्छा है, सेफ्टी फ्यूचर इसमें अच्छा है पौधों के लिए। तो आप पौधों की देखरेख इस तरह भी कर सकते हैं और उसको पौधे लगाने के बाद उसमें पानी रोज़ाना डालिए तो यकीनन पौधे अच्छे रहते हैं, उसका लाइफ जो है बढ़ जाती है। तो दोस्तों मेरे प्लांट कुछ इस तरह नज़र आ रहे हैं, काफ़ी दिलकश नज़ारा है, शायद आप देख रहे होंगे। पीछे मेरे जो है ये मेरा घर है, ये दोनों, एक जो उधर दिख रहा है वो और ये ये जो दिख रहा है दोनों मेरा घर है। और ये हमारे छोटा सा गार्डन है जहाँ पर आपको भीनी भीनी ठंडी ठंडी हवाएं भी चलती है और खुशबू भी आती है। और इधर भी मैंने कुछ पौधे जो है बेकार के लगा दिए थे, लेकिन कुछ इस तरह ये भी अच्छे लगने लगते हैं और इससे तो खुशबू नहीं आती है, लेकिन बट कुछ पौधे हैं जिससे खुशबू आती है, जैसे कि ये है बेला, इससे जो है खुशबू आती है। और एक है कामिनी जो मेरे घर के अंदर अंदर है और ये बाहर यानी दरवाजे के पास लगे हुए हैं। कुछ इस तरह नज़ारा सुबह सुबह देखने को मिल रहा है, काफ़ी दिलकश नज़ारा है दोस्तों। और मेरे घर के पीछे जो है कुछ अमरूद के भी पेड़ लगे हुए हैं और नींबू वगैरह, तकरीबन बहुत सारे जो है पौधे लगे हुए हैं अलग अलग वेराइटीज़ के। तो कुछ इस तरह का सुबह हमारे यहाँ होता है। आपके यहाँ किस तरह सुबह होता है ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए। मेरे आंगन में इस तरह के पौधे लगे हुए हैं, जिसको ये है गुलाब, और ये इसका जो फूल निकलता है पूरे इसके तरह निकलता है, गुच्छेदार होता है, यानी एक साथ कम से कम तीस चालीस फूल एक साथ निकलता है। कुछ इस तरह मैंने कुछ प्लांट लगाए, ये घर के मेरे अंदर है। और वो जो देखे घर के यानी डोर जो होता है हमारा दरवाज़ा आंगन का, उससे बाहर का वो नज़ारा है। तो सुबह का जो समय होता है कुछ इस तरह होता है हमारा सुबह, और कुछ इस तरह गांव के नज़ारे होते हैं दोस्तों। काफ़ी दिलकश नज़ारा होता है गांव का और ठंडी हवाएं चलती है। शहरों में तो इन चीज़ों का फील आपको नहीं होता है। जब आप किसी गांव में जाते हैं तो आपको एहसास होता है कि ठंडी हवाएं क्या होती है, सुबह का मौसम क्या होता है, चिड़ियों की चहचहाहट और कोयल की आवाज़ और बुलबुल की चहक, ये सारी चीज़ सुनने को मिलती है गांव में सिर्फ। शहरों में तो आपको महसूस नहीं होगा। तो कुछ गांव इस तरह होता है, इस तरह मेरा गांव नज़र आता है मॉर्निंग टाइम में, क्योंकि आज 10 अगस्त है और 2023 चल रहा है और काफ़ी सुहाना मौसम है। हल्की हल्की सुबह रात में बारिश हुई थी तो सुबह मौसम जो है सुहाना मौसम है। आज का जो वेदर है लाजवाब वेदर है, जैसे कि आप देख रहे हैं। और कुछ गांव में इस तरह के नज़ारा शाम के वक्त जो है या सुबह के वक्त देखने को मिलता है, काफ़ी दिलकश नज़ारा होता है। और ये है मॉर्निंग टाइम, और ये टाइम पे तो भाई मज़ा आ जाता है। और आपको मैं कुछ दिखाना चाहूँगा, ये हमारे अमरूद के पेड़ और कुछ जो है इसमें फल तैयार भी हो चुके हैं। जैसे कि आप ये देख रहे हैं तो ये है अमरूद, छोटा वाला अमरूद होता है, इसमें बड़ा भी होता है लेकिन बट अभी क्योंकि ये छोटा है और अभी तैयार हुआ नहीं सही से, तो कुछ इस तरह हमारे अमरूद के पेड़ में पौधे जो है फल लगे हुए हैं। लेकिन भाई क्योंकि खाने वाले लोग कम हैं अभी, क्योंकि जो बच्चे ही खाते हैं, हम लोग तो बहुत कम ही खाते हैं। और ये है पपीते के जो आप देख रहे हैं, पपीता उसमें लगा हुआ छोटे छोटे हैं। और दोस्तों आज का व्लॉग मेरा इस तरह था। सुबह का मौसम काफ़ी सुहाना था, तो क्यों ना मैं सोचा कि आप लोगों से शेयर किया जाए गांव के हालात को और गांव को दिखाया जाए कि गांव होते हैं किस तरह। तो ये था मॉर्निंग टाइम, काफ़ी अच्छा लग रहा है। चिड़ियों की चहचहाट की आवाज़ जब कानों में गूंजती है, कानों तक आती है, तो हम जो है नींद से जो है बेदार हो जाते हैं, यानी जाग जाते हैं। और जैसे कि आप सुन रहे हैं कोई कौवे की आवाज़ सुन रहे हैं, चिड़ियों की आवाज़ सुन रहे हैं, तो ये कुछ इस तरह का सुबह का नज़ारा होता है और काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों। गांव तो गांव ही होता है, बट ये होता है कि गांव का जो है मज़ा ही कुछ अलग होता है। जैसे कि आप मेरा एक छोटा सा गांव देख रहे हैं, ये मेरा गांव है, यहाँ मेरी जो है पैदाइश हुई है, ये मेरा आबाई वतन भी है इसे कहा जाता है। तो कुछ इस तरह के नज़ारा हमें सुबह के वक्त देखने को मिल रहा है, काफ़ी दिलकश नज़ारा है। तो दोस्तों आपके यहाँ किस तरह सुबह होता है, क्या चिड़ियों की आवाज़ आपके यहाँ आती है? तो आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और आपके यहाँ का सुबह किस तरह होता है आप ज़रूर हमें हमसे आप साझा कर सकते हैं। आज के ब्लॉग में इतना ही, फिर मिलते हैं दोस्तों एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे आप मुझे इजाज़त। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।